तुसी बेखरें चकदे टीवी ते मैं हां सुखपटीवाल लेके हाजर होयां देश्वदे दी जानकरीनू तोहडे रूबरू कर दियां खबरां खबरां दा अगाज करन तों पहलने के नजर मार लेनिया अजदियां सुर्खेंवल तीन साने कैप्टन ते सकवीरनू दसे ऐको थाली दे चटे बटे सिद्धू बाबतवी दता वड़ाव्यान आम आदमी पार्टी ने बास्ट सत्तर नू लेके पंजाब विदान सबा सपीकर नाल कीती मुलाकात रखी वड़ी मंग अकाली दल ने राणा केपी अगे रखी वड़ी मंग मजीठियां ने कैप्टन सरकार ते बोल्या तावाल लगाए गंवीर दोश क्रोना वाइट्स नू लेके कैप्टन साब ने मीटिंग कर चुके वड़े कदम मनप्रीत वादल ले कैप्टन दी रण निती कीती जग जाहिद सक्वीर दे गोशा एक वार फिर पोलसर डीके होया केस दर्ज काली दल परचे रद करवाउन लई होई तरलो मची प्रावाच होई राजनिती खुनि जंग चलियां गोलियां कांगर्सी आग्णु गोली मार प्र आने ही उतारया मौदेकाद वैवलकलां गोली काण दे गवादी मौतों वाधि कहोर गवाधी जानु खत्रां कांगर्सी लीडर बाजबादे खुल्ले बडे राज आज इसते मेरा कमिट करना पॉसिवल नहीं है क्योंकि एहे फैसला सरदार नबजोज सिंग सिद्धू ने करना है पर इकगल जरूर है भी जो उन्ना दी राजनीती है जिस तरहां दा उन्ना दा अक्स है पंजब दे लोक जरूर प्रवाबित ने ते ओहो चौंदे ने कि नबजोज सिंग सिद्धू कोई फैसला लेके पंजब दे विच कोई चंगी पार्टी दा हिसा बने यह सिद्धू समन्दी बोल ने अकाली दल तो बागी होए परविंदर सिंग टियंट सा दे यह बोल टियंट सा ने उस समय कहे जो दो मीडिया ने उन्ना नुसी तू दे टक सालियां चे शामिल होन बारे सवाल की था देखो यह था था आज जिदे चे मेरा इस ते कमेट करना पॉसिबल नहीं है क्योंकि यह फैसला था सदार नवजोज सिंग सिदू ने करना है पर इक गल जरूर है भी उना दी जो राजनीती है जिस तरा दा उना दा अक्स है उस तो पंजाब दे लोग जरूर प्रभावत ते चाउंदे ने भी नवजोज सिंग सिदू तेड़ा है कोई फैसला लेके पंजाब दे विच्च कोई चंगी जिक और्टिनेटिव दा हिस्सा बांग इस मुआखे परविंदर सिंग के इंटसा ने कैप्टन दे सुखबीर बादल नूं इकको थाली दे चटे बटे दास पंजाब दे विच्च सिर्फ दो परवारां दी चल दी है कि कैप्टन नमरेंदर सिंग दी एक बादल परवार दी उस तो बिणा पंजाब दे विच्च किसे व्यक्ति कोई नी कह साथा है मेरी रत्ती पर भी चल दी है आम आदमी पार्टी बलों बस्ट सतर नूं लेके पंजाब दान सभा स्पीकर नाल मुलाकात किती गई इस दोरान सतर बदाओं दी मंग रखी गई नालही बिजली शिराब माफिया ते मंत्री कार्जकाल दे खिलाब बेल्लेओं दी भी मंग रखी इस दी जानकारी मुलाकातों बाद अमन अरोडाने मीडिया नूवी दती हमने तीन चीजें स्पीकर साब को बेंती की है के एक तो पंजाब में लिकर कॉर्परेशन बनाई जानी चाहिए जैसे दिल्ली में है तमिल नाडू में है क्योंकि आज लिकर का शराब का माफिय जो है वो बड़े हाई और माइटी जो लोग हैं जो बड़े बड़े पॉलिटीशन्स हैं वो चलाते हैं महज पांच हजार पचपन सो क्रोड है ये कमाया जाता है जबके तमिल नाडू में चाहे हमसे स्टेट बड़ी है लेकिन जो शराब की कंजंशन है वो अल्मोस सेमिलर है वो 29,000 क्रोड कमाती है और इसके लिए हमारे पास पूरे डॉकुमेंट्स हैं एविडेंस हैं कि किस तरीके से हर्याना से और चंडीगर से और पंजाब की खुद की अपनी डिस्टिल्रीज वो स्मगलिंग करती है एक्साइज की चोरी करती है आज जो महज 500 क्रोड का एक्साइज रेविन्यू आता है ये कम से कम 11-12,000 क्रोड पे पहुंचाया जा सकते है अगर लिकर कॉर्परेशन बना के इन डिस्टिल्रीज के ऊपर और रिटेल और जो होलसेल का बिसनस है उसको ओपर ढंक से कंट्रोल किया जाए तो जो रेविन्य जनरेशन है वो भी मल्टी फोल्ट हो जाएगी डबल हो जाएगी कम से कम और एम्प्लाइमेंट जनरेट भी होगी दूसरा जैसा कि आपको पता ही है कि हम बड़े लम्मे समय से जो बिजली के एग्रिमेंट्स किये थे पावर परचेज एग्रिमेंट्स किये थे तीन थर्मल पावर प्लांट्स के साथ वो एक लूट के साइन कर गी है पिछली सरकार जिसको ये मजूदा सरकार तीन साल से कैप्टन अमरिंदर सिंग उनको प्रोटेक्ट कर रहे हैं और इसके लिए अब कॉंगर्स के अंदर से भी बड़े बड़े लीडर्स की जो सुरे हैं वो सब के सामने आने लगी हैं हमने ये कहा है कि आप अपने मेनफेस्टों को सरकार वादे को पूरा करे जो तीन प्राइविट थर्मल पावर प्रांट्स के साथ एग्रिमेंट हुए हैं उनको या रिजेक्ट करे रद करे या रिव्यू करे ताके जो आने वाले 25 साल में 70,000 करोड की पंजाब की लूट हो जानी हैं जिसकी वज़े से टाइम एंड अगेन बार-बार बिजली के रेट्स बढ़ते हैं अब इस सरकार ने 4800 करोड का एक और बोज जो है सिर्फ अपनी नलाइक की और मिली भूगत की वज़े से पंजाब के लोगों के से डाल दिया है अगर दिल्ली जो के एक यूनिट भी बिजली प्रोड्यूस नहीं करती अगर वो इतनी सस्ती बिजली दे सकते हैं तो पंजाब में कैप्टन अमरिंदर सिंग क्यों नहीं दे सकते हैं अब हमारी बात को तजदीक जो स्टेट अध्यक्ष हैं कोंगर्स पार्टी के सुनी जाखर जी, सुवजंदर रंदावा, परताब बाजबा सारे किनके कोंगर्स के MLA's, परकर सिंग सारे कह चुके हैं सो मैं समझता हूँ कि एप्टन साब ने अगर हमारी या पंजाब के लोगों की नहीं सुनी तो एट लीस्ट कम से कम अपने मंत्रियों की, अपने सयोगियों की जरूर सुन ले तीसरा एक हमने और बिल स्पीकर साब को दिया है कन्फलिक्ट आफ इंटरस्ट बिल जिसको हितों का टकरा हम हिंदी या पंजाबी में कह सकते हैं कि अगर कोई मिनिस्टर, अगर चीफ मिनिस्टर, कोई MLA इस तरह का काम करता पाया जाता है कि अगर वही स्पोज मिनिस्टर है, स्पोज माइनिंग का मिनिस्टर है और उसकी खुद की माइनिंग चल रही है अगर कोई ट्रांस्पोर्ट का मिनिस्टर है जैसे पिछली सरकार में देखा इस सरकार में भी एक केस हुआ था राणा गुर्जी सिंग जी का खुद मिनिस्टर भी थे और खुद माइनिंग में इंटरस्ट भी था पिछली सरकार में जिन लोगों के पास ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट था उन्हीं की हजारों की तादाद में बसिज चलती थी अगर कोई इस तरह का बिजनस करता जो जैसे चनक्या ने कहा था कि अगर देश का राजा राज करने वाले ही वपारी बन जाये तो उस देश के लोग जो है वो बिखारी बन जाते हैं आज पंजाब के साथ वही हो रहा है जितने बड़े पॉलिटीशन्स हैं जितने बड़े वही सारे बिजनस कर रहे हैं पंजाब को लूट रहे हैं और पंजाब का ख़जाना खाली होता जा रहा है हमने एक ऐसा कमिशन मनाने की मांग किया है इंडिपेंडेंट कमिशन जिसमें जजजिस हो और जो एक्सिलेंस के लोग हो जो बेदाग लोग हों उनको उसका मेंबर ब पॉस्ट के उपर अगर अपने इंट्रस्ट को पालता है पंजाब को लूटता है तो उसकी MLA ship को भी disqualify उसको कर दिया जाना चाहिए और मुड़ के वो दुबारा election ना लड़ सके ये हमने तीन मुख्य मांगे हैं जो स्पीकर साथ से रखी हैं पंजाब विदान सबा बस्ट इजलास तों पहला काली दल ने पंजाब विदान सबा स्पीकर राणा केपी नालम मुलाकात किती इस दोरान शर्म जीत ते लो ने बस्ट सतर बदावन दी मंग रखी मुलाकात तों बाट ते लो ते बिकरम मजीतिया ने मीडिया सामने कैप्ट भी तिने चार सेशन बलाए गई है और उना सेशना चे एमरजनसी आले हलात रखे गई है एमरजनसी आले हलात में इसलिए कहीं नहीं है कि सरकार ने अपना कम करना है मगर सरकार दे उते एक चेक अन बैलनस दा कम ऑपोजिशन ने करना है मगर पिछले सेसिना चे तुसी विख़या होना कि कि में opposition नुँ पाबंदी लाती गई कि तुसी कोई सवाल नी कर सकते तुसी कला सरकार दी मन की बात सुनो फोर तुसी कोई गाल नी कर सकते इन अहलातां चे आज याज speaker सावनों बेंती कीती है कि जे ता थोड़ा रिवाया ओही रहना हाउस दा ते फिर आमें लोका दे पैसे वेस्ट ना करो क्योंकि क्रोड क्रोड रुपईया के दिन ते खर्च उना ते जे फूरूटफुल डिसकॉशन्स होनी है ने जे लोका दे असल मुद्दे जो पंजाब दे हलात बने हैं किसाना दे मलाजमा दे नौजवाना दे धलत प्रामा दे बैकवड बीरा दे अबैबल कलाकांड दे महिंगी बिजली दे असी यह बड़ा वस्तार ना लेकर देता है जे ता एक एक दिन क्योंकि एक दिन भी काटा है एक एक मुद्दे नू लेकर जेता हो डिसकॉशन कराऊंगे फ इंपोर्टन्ट रिसोर्सेज क्रोना वैर्स ने पूरे प्रित्वी बासियां चे हड़का मच्या रख्या इस वैरल नाल चींच बहुग इंती लोका दी मौत हो चुकिया हुने है वैरल हिंदोस्तान तक भी पहुंच कर चुकिया जिजदे चाल दे इस नाल नजजटन लई पंजाब मुकमंत्री कैप्टन मरिंदर सिंग ने कई एहम फैंस लेलाएने जिजदा कुलासा मनटरी सिंग बादल ने मीडिया समने किता अते मौत दे साइच देश दुनिया जिजदे चाल दे हर एक राच सरकारां पुट जोर कोशिश कर रही हैंने कि उनना दे राच कोई इस तरह दा वाइरस नाल गरसित ना हुवे जिसकारन अनेका एहम कदम चुके जारेने इसे थैत स्वाला चुके रही कैप्टन सिरकार नेवी कोज एहम कदम चुके ने इस वाइरस तो पंजाब नू बचाओं दे पर जिनना लोग कांच कैप्टन साफ प्रती गुसा है ओहो ता कैप्टन साफ नू ही क्रोना वाइरस कह रहे ने जिसकार इन पूरे पंजाब चितरा ही तरही है इस मौके मरपी सिंग बादन लेह कबूल कीता है कि जेहे वाइरस हिंदोस्तान चागया ता इस ते काबू पॉना मुश्कील है खैर तुसी खसाना मंतरी दे मुहों ही सुन लवो उनने की एहम कदम चुके ने सर आज पंजाब दी काबीना दी आज बैठक मुनकर कीती गई और यह काफी लंबा अर्शा चली और सब तो पहला था एक दुनिया दे वेचे के नवा अजाब पैदा हो गया है जिनूंग करोना वाइरस कर ले कार दे कोई हिफाजती जिड़े कदम सी गए पंजाब दे विच किन्ने बंद्यां दी स्क्रीनिंग होई जो एरपोर्ट्स ते जो इंटरनेशनल जिड़ी चेक पॉइंट है खास करके वागा ते करतारपूर चंदीगर्ड ओ थिक्की की हिफाजती दमात कीते गए है किन्न बंदे क्वारंटीन रखे गए है और एक बंदा शायद सिस्पेक्टेड जिड़ा सी गा जिनू अब शायद पॉजिटिव सी ओ भी हमनों नेगिटिव चा आ गया है पर बारहल एचीन जैसे मुल्क दे विच्टां एक किवे ना किवे काबू आ गया है और एक गरीब मुल् अजाब आ गया तो हो सकता है साथ हेल्फ देपार्टमेंट तुमाम इंडिया ची एदा जिड़ा कंट्रोल करना है काफी मुश्किल हो जाएगा तो एक ता एक ब्रीफिंग जड़ी है आज कैबिनेट दे विच दिती गई हेल्फ देपार्टमेंट वल्लों रेडी फडिया वाल्यांदी हम्मैत मामले च पुल्सवलों काली दल दे जूत जलापरदान गोशा अते जलापरदान ते दर्ज किते मामले नू लेके काली दल दा वफत पुल्सक मिशनर नू मेलन पहुंचिया अते परचा रद दी मंकिती ना रद होंदी सूर्थ च हाई क रेडी फडिया वाल्यांदी हम्मैत करन दे मामले च पुल्सवलों काली दल दे जिलापरदान गोशा अते अकाली दल दे जिलापरदान ते 187 दर्ज किते गे मामले नू लेके आज अकाली दल दा वफत पुल्सक मिशनर नू मिलनली पहुंचिया जिते बफत बोलो पुल्सक मिशनर नू दोमा आगूँआ ते दर्ज किते गे परचो रात कारन दी मंकिती गी अते अजे हाँ ना करें ते डीजीपी पंजाब अते फिर हाई कोर्च पुटीशन पौंदी गाली भी कही गई इस मंदीर जानकारी देंदें श्रामनी अकाली दल्दे सीनियर वकील परुपकार सिंग कुमन ने दस्या कि श्रामनी अकाली दल्दे दोमा आगूँआ ते जो पौमला दर्ज किता गे ओहो सरा सर स्यासी रंजिश है औना कहा कि सब दान सानों अपनी कल कहन दा अधे शांत मैं टांगनाल परदर्शन करन दा अधिका आगूँद है औना कहा कि लोड पैंते हो डीजीपी पंजाब नूमी मिरनगे अधे हाई कोर्ट दे वेच पटीशन भी दार करनेगे पहले कलता है जड़े दोनाने तर डनी लगाया जड़े तर ना लगया आजी आलरी योदे वेच गईसी गो नहीं समझा आन गईसी उने कि प्रॉलम हैग है दुखान दोखरीड है नना दे सुनन गईसी साथ तो बटी काला काली तुछ देख्या हूगा शेहीन बाग करेड़ा है वो दे विच्छ स्प्रीम कोड ने किया है कि तर ना लगाना इल्लीकल नी है गा एक थ्यार राइट है आर्टिकल की है गा वह जे थले क्वांस्ट्टूशन दा जे थले विद मर्यादा दे विचे ग अबना यंदे ने अपने लेवल दो काउटना पैदा करी यंदे ने ते बड़े आला अफसरां ने हैगा वह उन्हों मिस्गाइड का रहे है वहां दस्यान ये ना ने के पाई हो थे को इद्दान दी कालने जिदे करके कि लोका उनको इनकर्विनिंस होई होए या करनों दी कि आया सड़े सीपी साब ने सुनिये सारी कल देखो अगर नहीं मांते हैं कि सड़े को ड़ाखत्यार है का सी रेट फाइल करांगे और इतनो लावा डीजीबी नों पेश घंड जावनों से मिलांगे ते फेर ही मांग करांगे कि अन्दान पुलिस आफसर है गी है जिदे कि जड़े की अपना नों एसेचो लगे हो है निया इंड्रेस्टिगरिंग ओफसर लगे है अई दाने बंदे नों इमिडेटली पिजाब पुलिस जड़े है कि पुलिस रूज आथर डिस्मेस कीता जावे ते ना रेट फाइल करांगे कि सो ठासी नहीं बांदी जड़ा है स् एना बलो कोई तर ना नहीं लगाया गया सी पर इस देवा अबजुद भी पुलिस भोलना दोमा अगुआ दे जान बुज के परचाद दर्ज किता गया जो राद होना चाहिदा है आज जे शरोमनिय काली दाल दी के डेलिगेशन जी दे विच सार अनजी सिंग जी साटे जिला जतेदार सार गोलवडिया जी सार पैजिन सिंग जी डांग बीबी देयाल असी सारे सी ऐसी कमिशनर साव नो मिड़के एस कल दा रोस जाहर कीता है कि एक परचा 188 दा सार गुर कॉर्प्रेशन उना नो परमेशन देखे लसांस देखे रेडिया नी लॉण देंदी ते ए उनना दे उत्थे लगे हो तरने ते उनना दी गालते उनना नो हमेहत डिकलेर कन गैसी पर सार नो इस कल दा बड़ा दोख होया अफसोस होया कि एक बहुत वड़ा नानसाफी किती गई शरोमनी काली दाल दे लीडर्स दे खलाफ एक यूथ विंग दा परदान एक शरोमनी काली दाल में दा परदान एक 188 दा परचा उनना देखी ता तो असी एक मांग कीती है कि एज़ेड़ा साडेनर तक का होया उननो तो रांत इंसाफ दो आया जावे ते सानू उनना ने किया है कि मैं जल्दी हो यह स्विच तो अनू अपनी इंक्वाइरी कराके लोड़ी दी कारवे करके इंसाफ दो आउंगा तो मैं दूसरी काले कैनी जाना है कि मिंसिपल कॉर्परेशन ओल्रेडी ए रेडी वेंडर्स तो हो लेसेंस फील है जुकी है रेडी वेंडर्स साइट से लौट नी हुंदियां उन्नानू मजूद्धा सामतों नहीं हटाउनगे ए जड़ी तक्के शाही चाल रही है ए पिलिटिकल वेंडेटा ते ड्रामा कर रही है रूलिंग ते रहे क्योंकि ए घरीब लोग होन कांगरस दे सदा है कांगरस दे नाल नहीं ओस करके उ तूर्नमेट दुरान महाल उससमें दैशत परा बन गया जदो प्राणी रंजीस दे चाल दियां कांगरस यागू तरन पाल टे लूँआ ते उसदे चिचेरे प्रा गुर्जी सिंग बिचकार शब्दी जंग सकिंटाच खुन्नी जंग बन गयी दोमान एक दुजे ते पस् जीत गंवीर जकमी दस्या जारे है और दी उमर करीब 35 साल लग दिया पुलिस ने लाशनू सनाकत लेई तलवंडी साबो दे शहीद बाबा देप सिंग सिवल हस्ताल विर्खे रखे है पुलिस दी मुडली जांस तो और दे कतल 10 शाक्याद जिस दे सरते शरीर ते 60 दे निशानने रामावंडी पुलिस ने अनपशाते लोकां खिला मामला दर्ज करके जांच शुरू का दिती है एक रगू बंगी रगू बंगी रजवाहा जिसनों लंडू रजवाहा भी कहने दे है ना बाहद चक हीरा सिंग बाला थाना अंतल बंडी साब वो जिला बठेंडा देवी चो रजवाहे देवी चो एक और तदी लाश मिली है जिसनी अमर करीव 3-35 साल जो लाश अड़फनंगी है जो लाश लाशदे लाश ने स्रदे विच तेज थे आरदे चान्ड उस दे खाबी शाती पर खबबे पत ते खाबी लाश दी सकरण ये जो fakt वे तेज ते आरदे सब्सक्राइब करके ना मुलूम प्यागती हैं दी देखलाब हो जे कर दी और तदी नाशा है सिवला सिवलास्ता तरबनी साथ वो डेडाव सब्सक्राइब के रखी गई है ते रखी गई है पदा लगे हैं अउर्त कितों दी हैं यह घ्या उर्त दी शनाखत नी हो सकी और सब्सक्राइब करके नाशाराख देखली रापता क्या होई बैवल कलां गोलीकांड दे मुख गवा सुरजीर सिंग दी मौतों वा गोलीकांड चो शिहीद हो एक रिशन पगवान सिंग दे प्रा अते गोलीकांड दे गवा रेशम सिंग ने भी अपनी जानू खतरेदा दावा किता रेश्मने मीडिया सामने कैप्टन सरकार पंजाब पुल्क्स कैबनेट मांत्री त्रिप्तर जिंदर वाजबा दे कई वड़े फुलासे किते ने बैबल कला गोली कांड मामलेच आये दे नमे तो नमा मोड आउंदा दिखाई दे रिया अते इस कांड च काली दलतों वाद कांगरस भी फासदी नजर आ रिया जी हां गोली कांड दे मुख गवा सरजी सिंग दी मौत ने जिते पहला ही कांगरसी लीडर की कीट लो थे गुरपरीत कांगर नू कसूते के रखेया ओथे ही हुन केबनेट मंतरी तरिप्तर जिंदर सिंग बाजबा वी के रेचा चुके ने सरजी सिंग दी मौत नवादी कोरगवा ने अपनी जानू खत्रा होंदा दावा कीत दास देए के बैबल खुर्द बासी रेशम सिंग बैबल कला गोली कांड चे शेहीद होई क्रिशन पकवान सिंग दा छोटा प्रा अपनी जानू खत्रा होंदा मीडिया सामने परदा फाश कर दिया उसने केप्टन सरकार पंजाब पुल्स केबनेट मांतरी बाजबा बैबल कला गोली कांड अते सरजीर सिंग मौत मामलेच कई बड़े खुला से किते ने मैं ही कहना चोना जड़ा दोयार पंदरा देवेच ग्रू ग्रांसाजी बेयादी भी होई सी तरने देवेच शांत में तरना सी ओदेवेच मेरा प्रावी क्रिशन पुकान संग हाज़सी गा मौक के ते मैं भी सी गा मौक के ते बैबल गोली कांड बैबल वेखे जो के उते पुल्स ने अन्ने महा के गोलियां चलातियां पौने के दास्वाइधा टैम सी जो पुल्स ने बेना दस्थें फैरेंग करती शुरूँ मेरा प्राः क्रिशन पुखान संग ते गरजीर संग स्रामा मुखके ते शीद होगे पुल्स ने गोली लगन करने ते तूच्जा नंबर जड़ें उते से शेख पाई चारे होर भी बहुत जखमी होई पोई चसरकार ने कोई भी अंसाब नहीं देता मुखके तागवाँ ही जोड़ा केस दो यार सतारा दे वेचे फैल कीता मैं फ्रीकोड़ दात दे वेचे वेचे अली स्टेट ते वो मेरे वनों में देहरा थे मैं ही मुखके तागवाँ हूँ मेरे समने जो को सोग बीते है मैं आदे एक खीट इठा खार बजारे हैं यह उदो चारण जी शर्मा सी मुखके ते ते बिग्रम जी शर्मा बिग्रम जी संग लार ते एंग स्पेक्टर प्रदीव संग ते अमर जी संग लार अवसर सीगे हरजंदर सेंग बीएसपी ते परमजी संग पुन्नू जो के त्रेप्त इंदर सेंग बाजवा दे रस्तेदार होन करके जड़े एफ़ारे ही असी इंकटाई सी ओदे वेक्चे मुखके ते उदो दो यार पंदरा दे में सीगे है ते जो के होनों केप्टन दी सरकार होन करके मांतरी है ते बंदे कट देते लिए ते दो याठारा दे में हमला होया ओस मेरे सट्टावजिगां बहुत जादे गभीर जो के में पंदरा जिक्राई है पचनमे नंबर मकातमा नंबर मेरा बाजे खाने वेचे दार जाए तो बादी पहला मेरे ते हमला होंता है तो दूज्जा गवा जड़ा सर्जी संग मोपकेदा गवास ही गा उदिया जिकल मोट होगी उचरे दी जो के ओवे ते वे इना प् जो चराह भ्यां प्रेशरदा भी करके दी अपचरा सब्सक्राप आ है जड़े तो अफस्वा ना लेह रहे हों कि उननों मामले जांज रिचे शामली निकिता गया किओ जै उननों था इज जो दे उसामिल किता गया जिए तो तुरे उन्ट गया तो आगर बाइवासी है यस पूदेच्वी इनने कोष्च घितिय परोना जो कारवाई हों तो देख भू निरी दूजे बंदा दे कारवाई कारती जारा पंजा देते ओ बंदे दोने कड़ दते गे हर जंदर संग डी एसपी दे परमजी सिंग पनो ऐसा इनना बंदा दे कारवाई हो जो सानों साम मेलना साम मिले और केप्टन मरें रिंदर संग ने साड़े कर चार वेरी केड़े मारे मेरे जो उदो में इनने केप्टन साव ना कलना हम यह सरकार साड़े मुद्दे दे बनी बैवल गोली गांड ते गुरू जेडे प्रामेरे दोशी हुए क्रिशन परमां से देख जी सिंग स्र करका है हैं करता पूरा है जो नो फारा अशाप मेरे था श्यान प्रम ने करवाए है राज नित कून करके जो के पोलसा ला अनो भुचौ दिखात रेक ते मेरे थे हमला कुराया है नहीं विच्चों रोडा चक्कन दिखात असी यहीं साफ चोन्ही जो शानो टेशन अधिन लिए तो प्रुस्ता के लिए वाइन चल रहे हैं उसाना साल सरकार बनीनों हो गया है होगे कोई भी है कारवाई निया न दी जड़े बंद्यान दे पर्चे होए ओ वेलना लेके बार आरहे है के वह पूआ पूरा पूरा खत्रा है जो मेरे मगर पया वह तो पूरा खत्रा रहाए सब्सक्राइब बता है करा रहे हैं जो के अट चौन पर अड़िय पिन्याव तीशन के वर्लाक करांगे उत्तैन उसके देख़्दर करांगे जो के साथी अगवामा ते रिख्या किती जावे ते अग्य तो अगवामा ते जो कोई हमला होंगा है वो भी सरकारी जो में बार है जे संप्टिशन नहीं देनी जाँ एसा नों तक दियां खबरां ताजात रिन खबरां लेके फिर हाजर होंगे तद तक ली मिन दिवा गया सस्रीकर